ये है भारत के टॉप 12 science Achievements 2022 में, ये है science rewind का सेवेंथ एडिशन। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे space के साथ। इस साल काफी एक्टिव था ISRO के लिए compare to last two years, क्योंकि कोविड की वजह से। इस साल पाँच लॉन्चेस हुए, जिनमें से तीन पीएसएलवी, एक एसएसएलवी और एक हमारी क्वीन, हमारी गॉडेस, हमारे supreme leader GSLV mark three का लॉन्च था, जो मेरे हिसाब से दुनिया की सबसे खूबसूरत रॉकेट है। आप अग्री नहीं कर रहे तो आप गलत हो। उसके बजाय Pixxel ने अपना फर्स्ट डेवलप्ड सैटेलाइट जो है आनंद पीएसएलवी के ऊपर लॉन्च किया, जिसके ऊपर मेरे पास एक डेडिकेटेड वीडियो एक्सप्लेनेशन का। उसके बजाय ओशन सेट भी लॉन्च हुआ था उसके साथ, एंड एक काइंड ऑफ लॉन्च स्टार्टअप्स का प्रारंभ हुआ जो था स्काईरूट के सब ऑर्बिटल लॉन्च के साथ। तो काफी इंटरेस्टिंग साल और काफी एक्टिव ईयर। अगला साल और भी एक्टिव होने वाला है। अर्ली अर्ली ईयर में हमें अग्निकुल का शायद सब ऑर्बिटल लॉन्च देखे, प्लस आदित्य एल वन होगा मार्च के आसपास, chandrayaan 3 होगा अगस्त जुलाई के आसपास, वन वेब का लॉन्च होगा फेब्रुआरी में। तो अगले साल हमें दो जीएसएलवी मार्क थ्री के लॉन्चेस देखने वाले हैं। ये बहुत बड़ा डब्ल्यू है space कम्युनिटी के लिए इंडिया के। उसके बजाय अगली हम बात करेंगे जो centre for nano and soft matter sciences है, यानी सेंस या सी एन एस, जो सी एस आर लैब है, उन्होंने एक न्यू टेक्निक डेवलप की वन कॉमा फोर हाइड्रोक्विनॉन, जिसे मैं वन कॉमा फोर एच क्यू करके रिफर करूंगा, मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ, डेवलप करने की। ये जो है वन फोर एच क्यू, ये काफी एक मतलब एक इंटरमीडिएट है प्रिजर्वेटिव्स डेवलप करने के लिए, जैसे फूड के लिए और या फार्मास्यूटिकल, फार्मास्यूटिकल्स और डाइज में वगैरह यूज होता है। इंडिया इसे इंपोर्ट करता है, तो फॉरेन एक्सचेंज का मामला काफी एक्सपेंसिव chemical है ये। इन्होंने एक नया मेथड डेवलप किया जिसमें ये जो फिनॉल है उसे लेके उनकी जो स्पेसिफिक ग्राफिन इलेक्ट्रॉन्स है उसके साथ इलेक्ट्रोलिसिस करके डेवलप कर रहे हैं। अभी आपको और भी जानना है तो ये जो भी नंबर आ रहा है ना टू थ्री या जो भी है, वो आप रिफर कर लो डिस्क्रिप्शन में और फिर आप और पढ़ सकते हो इसके बारे में। अगली हम बात करेंगे वैक्सीन्स के बारे में। इस साल दो बड़े वैक्सीन काइंड ऑफ लॉन्च हुए। एक तो था पहला इंडिया का made in India cervical cancer vaccine. अभी सर्विकल कैंसर वैक्सीन काफी मतलब सेकंड बिगेस्ट है इंडिया का प्रेवलेंट कैंसर, और ये स्पेशली वुमेन में होता है। अपेरेंटली इस आर्टिकल में लिखा है कि 75,000 लोगों की जान चली जाती है हर साल इस कैंसर की वजह से, पर ये प्रिवेंटेबल है वैक्सीन से, तो आप किसी को जानते हो तो उन्हें लेने बोला हूँ। अगला है इंट्रानेजल वैक्सीन भारत बायोटेक का, जो मैंने I think previous science achievement जो प्रीवियस rewind था लास्ट ईयर का, उसमें शायद बोला था। मैं काफी एक्साइटेड हूँ इसको लेने के लिए, क्योंकि मैं तो कोवैक्सीन से वैक्सीनेटेड हूँ, तो मैं इसको ढूंढ रहा हूँ ये कहाँ मिलेगा इंट्रानेजल वैक्सीन। ये इंजेक्ट करने की जगह आपके नाक के थ्रू दिया जाता है। वो खुद में काफी कॉम्प्लेक्स है, पर मेरे को बायोलॉजी पे ओपिनियंस नहीं देना रिस्क है। अगले हम बात करेंगे आईआईएससी बैंगलोर और Karnataka institute of endocrinology and research KIER। इन्होंने एक नया Footwear डेवलप किया स्पेसिफिकली Diabetes पेशेंट्स के लिए। अब मुझे पता नहीं था, पर Diabetes पेशेंट्स की जो हील, जो वुंड्स है वो स्लोली हील होता है, पर एक और चीज होती है कि उनके जो फीट के नर्व्स है वो काफी टाइम डैमेज हो जाते हैं। अब जब आपके फीट के नर्व्स जब डैमेज होंगे तो आपको सेंसेशन फील नहीं होगा प्रेशर का इजीली। तो क्या होता है, ये जो Diabetes पेशेंट्स चलते हैं उनका चलने का जो हील और वो मतलब आपका पैर डालने का तरीका वो नॉर्मल नहीं है। हम लोग कैसे डालते हैं, हम लोग पहले हील नीचे डालेंगे, फिर फुट बेंड करेंगे और फिर टोज नीचे टच होते हैं, मतलब पहला हील आता है। जब वो फील नहीं कर पाते आप सेंसेशन पाव में, तो आपका वॉकिंग पैटर्न की लग जाती है, जिससे और भी दूसरे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ये जो फीट है जो थ्री प्रिंटेड चीज़ इस्तेमाल करता है, ये अपने आप प्रेशर के ऊपर स्नैप और अनस्नैप हो सकता है अलग अलग कर्व्स में, जो गाइड करेगा एक Diabetes पेशेंट को बेटर चलने में। अब मेरे को और भी जानना है इसके बारे में, ट्राई करूँगा इनसे कॉन्टेक्ट करने के लिए। अगले हम बात करेंगे Mars bricks के बारे में, जिसे मैंने कवर किया था आलोक लैब के सर के, आलोक सर के लैब को विजिट करके, उनके साथ रिकॉर्ड करके वो कैसे उनका Mars bricks बनता है, कैसे बैक्टीरियल प्रोसेस है। आप तो वीडियो देख सकते हो, आपको और जानना है तो, पर काफी इंटरेस्टिंग प्रोसेस है। अगले हम बात करेंगे आईआईटी गुवाहाटी ने एक नया प्रोसेस डेवलप किया जो शुगर सब्सटीट्यूट है जाइलिटॉल, इसे बनाने के लिए। अब जाइलिटॉल एक कॉमन या एक कंसिडर किया जा रहा है एक बेटर अल्टरनेटिव व्हाइट शुगर को, सुक्रोज को। अब यूजुअली जाइलिटॉल बनाने के लिए जो स्वीटनर है वो वुड डिराइव डी जाइलोज लेते हैं, जो एक महँगा chemical है। इसे निकल कैटलिस्ट के साथ गर्म यानी हाई टेम्परेचर्स में और अंडर प्रेशर उसे उसका प्रोसेस चलने दिया जाता है। इसे करीब 48 आवर्स यूजुअली लगते हैं और, और उसमें क्या है, बस 8 टू 15 परसेंट ही जो जाइलोज है वो जाइलिटॉल में कन्वर्ट होता है। इनके प्रोसेस में ये लोग ने अल्ट्रासाउंड यूज किया और जो शुगर केन का लेफ्ट ओवर जो जिसे बगाज या जो बचा हुआ जो जूस निकलने के बाद बचता है वो यूज करके इन्होंने सिमिलर निकल के साथ भी अपना रिएक्शन करवाया, पर इन्हें लगे 15 घंटे प्लस यील्ड भी इंप्रूव हुआ इनका 20% से। तो ये काफी इंटरेस्टिंग वे था बनाने का, तो देखते हैं ये कमर्शियलाइज कब होगा। अगले हम बात करेंगे इंडिया ने फर्स्ट टाइम दुनिया में पहली बार चाँद का सोडियम मैपिंग किया कि कहाँ कितना सोडियम है और कहाँ नहीं, और ये पूरा प्रोसेस बहुत खूबसूरत है। मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया एक्सप्लेन करने के लिए कि कैसे एक्सरेज और वगैरह इस्तेमाल करके ये सब किया गया। ये वीडियो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया, पर अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो देख लो, क्योंकि काफी खूबसूरत है ये प्रोसेस और ये कैसे बनाया है, तो वीडियो देख लो। अगले हम बात करेंगे आईआईटी जोधपुर ने एक कैटलिस्ट बनाया जो पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में कन्वर्ट करता है, पर ये सन को इस्तेमाल करता है, मतलब इसे एक्सटर्नल एनर्जी नहीं लगती है। पर इसमें स्पेसिफिक्स नहीं थे कि कितना क्या कन्वर्ट हो रहा है, मेरे को टाइम भी नहीं मिला इसमें डिग आउट करने के लिए, पर मेरे को इंटरेस्टिंग लगा। इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि मैं काफी बड़ा हाइड्रोजन सपोर्टर नहीं हूँ, मेरे को काफी इनएफिशिएंट लगता है, पहले हाइड्रोजन बना फिर उसे convert then convert again and then power, क्या मतलब। बट अगर हम हाइड्रोजन चीपली बना पाए तो वो सब पावर कन्वर्जन का वो सब इशू आएगा ही नहीं। तो हाँ, अगले हम बात करेंगे आईआईएससी बैंगलोर का जो सेंस या सेंसे C E N S C centre for nano science and engineering, इन्होंने एक ऐसा पेपर बेस्ड sensor बनाया जो प्रेशर डिटेक्ट कर सकता है। अब इन्होंने जो सेल्यूलोज पेपर के वो स्ट्रिप्स लिए, इसे टीन मोनोसल्फाइड के साथ कवर किया है जो गोल्डन चीज है, और उसे स्टैक किया। तो जब आप ऐसे स्टैक करते हो ये क्रॉस को, आप, आपको नेचुरली एयर गैप्स मिलेंगे उसके अंदर। तो जब कोई प्रेशर डालता है उस पेपर के ऊपर, वो एयर गैप्स की जो एयर क्वांटिटी है वो चेंज होती है, और जब आपकी एयर क्वांटिटी चेंज होती है, आपका जो कंडक्टर्स का डिस्टेंस है, ये जो टिन का जो डिस्टेंस है वो भी कम होगा, जिसकी वजह से आपका रेजिस्टेंस गिरेगा, यानी ज्यादा करंट फ्लो होगा उसके थ्रू। तो उससे आपको पता लग सकता है कि कितना, मतलब को रिलेट कर पाओगे डेटा से कि कितना प्रेशर डाला था वगैरह वगैरह। तो ये काफी इंटरेस्टिंग है, अगर इनसे मिलने या बात करने मिले तो मैं ट्राई करूंगा। अगले हम बात करेंगे सरस थ्री टेलीस्कोप, जिन्होंने ये जो आर आर आई है, यानी रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट जो बैंगलोर के क्लोज है, इन्होंने अपने टेलीस्कोप्स लेक में डिप्लॉय किए थे। ये टेलीस्कोप ने रेडियो ल्यूमिनस गैलेक्सीज ऑब्जर्व किए जो बस 200 million years after big bang बने थे। ये one of the earliest observation है हमारे यूनिवर्स के। ये एक्चुअली पूरा चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग है और मेरे को होपफुली इसे डिटेल में कवर करना है अगले साल। होपफुली, क्योंकि आपको बताया मेरे प्रोमिसेस कैसे होते हैं। हर हर science rewind में मैं प्रोमिसेस करता हूँ जो कभी फुलफिल नहीं होते, तो हाँ ट्राई करूंगा। उससे याद आया, प्रॉमिस से अगले साल मेरा वो फर्स्ट क्वांटम वीडियो आ रहा है। और अभी आते हैं सेकंड लास्ट चीज़ के ऊपर जो है आईआईटी मद्रास का ओशन वेव एनर्जी जनरेटर। ये ओशन वेव्स को एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इन्होंने एक स्मॉल स्केल वेव जनरेटर टूटीकोरन जो तमिलनाडु में आता है वहाँ पे टेस्ट किया। इनका एम है कि जो फाइनल वर्जन है वो वन मेगावाट जनरेट करे। सही है, ये ज़्यादा मैं क्लोजली फॉलो करूंगा इसका प्रोग्रेस। और last but not the least, ये लिस्ट बनाते वक्त बहुत बहुत तकलीफ हुई क्योंकि इतने सारे चीज़ें होते हैं, आप कैसे किसी को रैंक करोगे, तो ऑब्वियसली ओपिनियन बेस्ड के आप रैंक कर देते हो। तो ये था जो एनआईटी राउरकेला और आईएसीएस कोलकाता है, उन्होंने एक पेपर पब्लिश किया जिसमें उन्होंने वैलिडेट किया कि जो सैजिटेरियस ए ए स्टार है उसके आसपास एक पोटेंशियली वर्म होल है उनके पेपर के हिसाब से। आपको और जानना है तो ये एस्ट्रोनील भैया का जो है थ्रेड, Twitter थ्रेड, आप पढ़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन। मैं स्पेशली thank करना चाहूँगा यूट्यूब मेंबर्स का जो हर महीने थोड़ा बहुत पैसा पे करते हैं इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए। आपने इस साल काफ़ी फाइनेंशियली स्टेबल रखा चैनल को, मैं काफ़ी सारी चीज़ें फिजिकली विजिट कर कर पाया और वीडियोस बना पाया। अगले साल एम है कि और भी बना पाऊँ। तो सिंस सब मेंबर्स को thank you करना चाहता हूँ, मैं सब मेंबर्स का नाम दिखा रहा हूँ वीडियो के ऊपर और मैं नाम नहीं लूंगा किसी का स्पेसिफिकली। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत।